मित्रों आज के इस वीडियो में हमने आपको हरितालिका तीज की पूजा में हमें किसकी सामगरी की आउसकता होती है वो बताने जा रहे हूँ बहुत ही महत्पूर्ण वीडियो है तो वीडियो को अन तक जरूर देखें पर उससे पहले जैब हो लेना दोस्तों मैं मन्जु कुमार अपने सीव परिवार चैनल में आप सब का दिल से स्वागत करते हूँ कैसे हैं आप सब तो ये बताने के लिए कॉमेंट बॉक्स में जैब हो लेना जरूर लिखेगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा ताकि हमारी वीडियो की नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच तो देखिए हरिताली का तीज की पूजा को बहुत ही बड़ी पूजा माना जाता है बहुत ही कठिन व्रतों में से एक व्रत होता है इस व्रत को सुहागी निस्त्रियां अपने सुहाग के लिए करती हैं घर में सुक समरिद्धी के लिए करती हैं और कुआरी कन्या सुयोग वर प्राप्त के लिए करती हैं तो देखिए पूजा के लिए सबसे पहले हमें एक लकड़ी की चौकी या पाटी की जरूरत होती है उसके बाद सिव पारवती की तस्वीरिया मुर्ती गीली काली मिट्टी या बालू बेल पत्र केले का पत्ता फल फूल वस्त्र नारियल कलस तेल या घी गंगाजल तांबे या पितल का कलस दूद दही घी सहद सक्कत पांसुपाडी जनेव कपूर आग का फूल दुर्वा जटावाला नारियल बेल पत्र अबीर चंदन मौली इत्र गुलाल अक्छत धूप दीप समी का पत्ता धतूरा का फल हल्दी भांग धतूर पंच प्रकार के फल मिठाई पंच पल्लो दक्षिना हरी तालिका तीज वरत का पुस्तक इन सभी चीजों की हमें जरूरत होती है तीज की पूजा में और उसके साथ ही सबसे जरूरी जो चीज होती है वो है सोलह सिंगार का सामान सोलह सिंगार के सामान हम दो जगह लेंगे जिसमें मेहंदी, चूडी, बिच्छिया, काजल, बिंदी, कुमकुम, सिंदुर, कंगी, महावर, ब्लाउज पीस, एनक, नेल पॉलि, नई साड़ी, लाल चुन्नी, ब्लाउज, आदी सामान भी हमें दो जगह रखना पड़ता है इसके साथ ही स्यूजे के मन पसंदिदा सामगरी भी आप पूजा में रख सकती हैं, प्रशाद में आप खीरा, भीगा, काला चना, अनरसा, गुजिया, ठेकुआ और मक्का का भोग अवस्य लगाएगा, मित्रों अपना सिन्होरा भी पूजा अस्थान पर जरूर तो ये रही हरिताली का तीज पूजा का सभी सामगरी का लिष्ट, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, मैं भगवान भोले नाज से प्रात्ता करते हूं कि वो आप पे और आपके पूरे परिवार पर अपने असीम कृपा बनाए फिर मिलती हूं एक नई वीडियो में तब तक के लिए जैब हो ले नाज हैपी तीज